जीस असर से पानी की रेस्यू है रपता है हमें नहीं लग रहा है जी एक भी गर बचेगा और ये रोड जो आपको दिख रहा है गाउं से जो आ रहा है ये रोड भी डूब जाएगा कुछ समय के बाद इस रोड पे भी पानी आ जाएगा डूब जाएगा इन लोगे की सारे आधिसी जादा संपती पानी में ढूब गया बाह गया लेकिन सरकार के तरफ से अभी तक कोई मुआपजा कोई मदद नहीं मिला कम से कम एक नाव की वेवस्ता भी अगर मिल जाता तो इन लोगों की सामान जो है कुछ सुरक्षित आ जाता जो की सुपहल जिला के एक गाउं क्या है कि जहां पर वे बार तो और जो क्यों हो क्यों कि आता है यहां रोल पार जो है नेपाल जो है जो पानी। पानि का निदान निकल जाए, तो आज जो परिष्थिति पडिवार की है, इस गाउ की है, जो यह हलात है, यह एक ही गाउ नहीं, कहीं एक गाउ इसा है, जिसमें यह परिष्थिति बना हुआ है, यह नहीं बनेगा। लिए हमको बोड़ दीजिए हम आपका मदद करेंगे लेकिन जब यह पड़िस्थिती आता है तो इस समय में ना को ना कम है फ़ो को यहां भारः बजे शेपानी आया रात को यहांप आया सब समान फर्जियां अदरौत though here नवाभ आख़त पर सही है लवुआ बाखर परशाही है हां सुपोल जिला में पर्शाषन के दौणा एरलोट नहीं किया जानकारी कुछ नहीं दिया है फिसपोट पानी आ गया लिटी में तब उधर पिछले नदी काद में एक बान है तुट गया सिधा पानी इदा आया क्या भी पर्शासन के तरफ से कोई मदद आप लोग को मिला है और आया था इदर उदर घूम को इसा नाव वेवस्ता दी गया है आप लोग कैसे समान सब्ला रहे हैं अब लोग कैसे सब्ला रहे हैं आप लोग करे कि लिए कुछ मदद करे के लिए कुछ मदद ने आप लोग का लाए परसासन की गारी आया था रोड पर होते हुए सिदा अगे निकल गया यहां रुप करके देखा तक नहीं कोई सुध लिया गया इन लोगों के पास नाओ की बेवस्ता नहीं है इन लोगों का सारा समान फसा हुआ है बच्चे फसे हुआ है मवेसी फसा हुआ है सारे समान जो है पानी इनको पानी आने वाल वे फिकर थे जब रात में बारा बजे पानी आया उस समझ से ये लोग अपनी इंडिया सरकार की बनती है जो अगर डेम की ववस्ता की जाए पानी का निदान निकाला जाए तो इस परिस्थिती में यह लोग नहीं आएंगे क्या लग रहा है आप लोगों को कुछ उमीद जगह है जो मिलेगा सरकार के तलब अभी तक तक नहीं मिलें इनको डूलने के लिए कोई नहीं आया है आखिर क्यों नहीं आ रहा है कि अधिक यह काफी सारी कठनाई इन लोगों को जहना पड़ रहा है रोड के किनारे मजबूर हो रहा है यह लोग रहने के लिए इन लोगों के पास अभी तक सरकार की तरफ से कोई सहता नहीं आया है और इधर जो परिस्थिती बन रहा है पाणि ऊथ पे हाथ चरहा जा रहा रहा है पाणी जासर से पाणी की रेस्ट्यू ऊफ्तार है हमें नहीं लग रहा है जिस एक भी गर बचेगा और ये रोड जो आपको दिख रहा है गाउं से जो आ रहा है ये रोड भी डूब जाएगा कुछ समय के बाद इस रोड पे भी पानी आ जाएगा डूब जाएगा इन लोगे की सारे आधी से जादा संपती पानी में डूब गया बाह गया लेकिन सरकार के तरब से अभी तक कोई मुआपजा कोई मदद नहीं मिला कब जे कम एक नाव की वेवस्ता भी अगर मिल जाता तो इन लोगों की समान जो है कुछ सुरक्षित आ जाता जो की नाव नहीं है जिसके काने इन लोगों को आगे पूल छोटा सा था जो तूट गया वहां पर भर चाती पानी है उस पानी में तैर के मजबूर हो करके हेल करके जिसको हिन ले आता है तेर ने आता है वो तो अपना समान ला रहा है बाद वांकी लोगों को काफी सारा कठना ही है देखिए अभी ये लोग घर बनाने के लिए कैसे बास गार करके बंबू गार करके बास देखिए बास बला लगा करके राने के लिए मजबूर है और काफी सारी परिशानी का सामना करना पर रहा है इन लोगों को देखिए गारी भी आने जाने के लिए आवाजाई भी अबरूर हो रहा है और कुछ समय के बाद लग रहा है जब जगह नहीं है कहां बसेंगे लोग कहां रहेंगे रोट पे ही रहना परेगा मजबूरी है अभी तक अब यहां पर रहा है और चारा की तो कहीं बिवस्ता ही नहीं यह पता नहीं जानबर क्या क्या का सूर बहुए यहां ? क्यात लोगों को छानने के लिए बचाने के लिए आयने देखने के लिए हां वादी है वादी दखने के लिया है타da आप लोग जाके मदद कीजिये इनको बचाईए सरकार के तरफ से अभी तक उब तक वह इन लोगों को सुखसादन नहीं मिला है नहीं मिला है लोग की अगर बिवस्था करता तो को जान बच सकता था